हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. मैं अभिषेक कुमार आपको गणित पढ़ा रहा हूं, जिसमें हम लोग गणितीय आगमन का सिद्धांत पढ़ रहे हैं। पिछली वीडियो में हमने गणितीय आगमन सिद्धांत से संबंधित इंट्रोडक्शन की वीडियो बनाई थी, जो प्लेलिस्ट में उपलब्ध है, आप जाके जरूर देख लीजिए। आज की वीडियो में हम गणितीय आगमन सिद्धांत से संबंधित प्रश्नावली पर चर्चा करेंगे। आपके इस चैप्टर में एकमात्र प्रश्नावली है, तो हम उस प्रश्नावली की प्रत्येक सवाल पर हम क्या करेंगे, विस्तृत चर्चा करेंगे। तो वीडियो में देरी ना करते हुए आइए शुरुआत करते हैं। प्रश्न संख्या एक। प्रश्न संख्या एक हमारे पास है one plus three plus three का square plus dot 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 plus three की पावर एन माइनस वन बराबर थ्री की power n minus one by two for all n is element of natural number के लिए दिए गए कथन के क्या कीजिए, सिद्ध कीजिए। दिए गए कथन को क्या कीजिए, सिद्ध कीजिए। देखिए हम लोग शुरुआत करते हैं। शुरुआत हमारा होता है सबसे पहले स्टेप में हम स्टेप संख्या एक लिखते हैं कि हम दिए गए कथन को पी एन के रूप में लिखें। कैसे लिखें, पी एन के रूप में लिखें। तो ये हो जाएगा हमारा पी एन सच that क्या हो जाएगा, one plus three plus three का square plus dot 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 plus three की पावर एन माइनस वन बराबर थ्री की power n minus one by two. ठीक है, ये तो हमारा स्टेटमेंट है। ये हमारा क्या है, स्टेटमेंट। अब हम लोग क्या करेंगे, इसके सत्यता की जांच करने के लिए सबसे पहली बात क्या करते हैं, मानते हैं कि n बराबर किसके लिए, एक के लिए। देखिए n बराबर एक के लिए, अगर n बराबर एक के लिए बात करें तो ये क्या हो जाएगा हमारा, P1 हो जाएगा। P1 मतलब कि एल एच एस वाले पद से सिर्फ और सिर्फ कितना पद, एक पद। अगर एक पद लेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, वन। क्या हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ एक पद लेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा। और बराबर हो जाएगा हमारे पास तीन की पावर एन का मान एक माइनस वन बाई कितना, टू। ठीक है, तो यहाँ कितना हो जाएगा, वन बराबर तीन में से एक घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, दो बाई दो। तो यहाँ हो जाएगा वन बराबर कितना, वन। ठीक है, वन बराबर क्या हो जाएगा, वन। आप देख पा रहे हैं कि एल एच एस जो है वो किसके बराबर है, आर एच एस के बराबर है। इसलिए एन बराबर एक पर, एन बराबर एक पर दिया गया कथन, दिया गया कथन क्या है, दिया गया कथन सत्य है। दिया गया कथन क्या है, सत्य है। ठीक है, आगे देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, फिर से मानेंगे दो कॉन्सेक्यूटिव नंबर n बराबर क्या, k और n बराबर क्या, k plus one. तो n बराबर k के लिए देखिए, n बराबर k के लिए, n बराबर k के लिए, n बराबर k के लिए हमारा जो स्टेटमेंट कहलाएगा वो कहलाएगा क्या, p k such that one plus three plus three का square plus dot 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 कहां तक हम लोग लिखेंगे इसे, तीन की पावर के माइनस वन तक। कहां तक, तीन की पावर के माइनस वन तक बराबर हो जाएगा तीन की पावर के माइनस वन बाई कितना, टू। ठीक है, हम इस समीकरण का प्रयोग करके अगली कॉन्सेक्यूटिव नंबर को क्या करेंगे, सिद्ध करेंगे। इसलिए इसे हम लोग समीकरण नंबर क्या बना लेते हैं, एक बना लेते हैं। ये हो गया हमारा कौन सा समीकरण, समीकरण नंबर एक। ठीक है, अब देखिए ध्यान से, अगर दिया गया कथन n बराबर एक के लिए सत्य है, ठीक है, तो उसी प्रकार से n बराबर k है, तो k के k बराबर एक के लिए रखेंगे, k बराबर दो के लिए रखेंगे, तो इसी प्रकार से वो k के सभी मान के लिए क्या हो जाएगा, संतुष्ट हो जाएगा। इसलिए यहां डायरेक्टली लिखते हैं कि n बराबर k के लिए, n बराबर k के लिए दिया गया कथन, दिया गया कथन क्या है, सत्य है, ठीक है। अब हमारी बात किस पे होगी, n बराबर k प्लस वन के लिए। देखिए n बराबर k प्लस वन के लिए, तो n बराबर अगर k प्लस वन के लिए बात करते हैं, किसके लिए, k प्लस वन के लिए बात करते हैं, तो जो हमारा स्टेटमेंट होगा वो हो जाएगा p k plus one such that, p k plus one such that one plus three plus three का square plus dot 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 plus, यहां क्या हो जाएगा, यहां हो जाएगा तीन की power k plus one minus क्या वन, ठीक है, और बराबर हमारे पास हो जाएगा तीन की power k plus one minus one by कितना टू, ठीक है। अब देखिए हम जब n बराबर k प्लस वन लेते हैं तो उसमें से या तो एल एच एस ले लें या तो आर एच एस लें, और उस एल एच एस या आर एच एस से दूसरा वाला पद ला दें, एल एच एस लेते हैं तो आर एच एस आ जाए, आर एच एस लें तो एल एच एस आ जाए, और उसमें समीकरण नंबर एक का प्रयोग जरूर हो, समीकरण नंबर एक का प्रयोग जरूर हो, तो वह क्या कहलाता है, पी एम आई। उसी टेक्निक को ही तो हम लोग गणितीय आगमन का सिद्धांत बोलते हैं। तो देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, हम लोग इसमें से क्या ले लेते हैं, एल एच एस, ठीक है। एल एच एस हमारे पास हो जाएगा one plus three plus three square plus dot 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 three की power k plus one minus one, ठीक है, ये हो गया हमारा, ठीक है, थ्री की पावर के प्लस वन, ठीक है, यहां हमारा हो जाएगा थ्री की पावर के प्लस वन, ठीक है, और यहां तो प्लस, ये जो माइनस है वो यहां रहेगा माइनस वन, ठीक है, यहां का, ठीक, तो यहां हो जाएगा हमारे पास ये, देखिए ध्यान से, ये वाला एक इस वाले एक से क्या हो जाएगा, घट के जीरो हो जाएगा, तो यहाँ क्या बचेगा, तीन की पावर क्या बचेगा, के बचेगा, ठीक है, यहाँ तीन की पावर के है। अब देखिए ध्यान से, हम लोग इसे बना लेते हैं समीकरण नंबर कितना, दो, ठीक है, ध्यान से देखिए, अगली लाइन में हम लिखें one plus three plus three का square plus dot dot dot, यहाँ क्या हो जाएगा, ये तीन की पावर के है, अगर ये तीन की पावर के है तो इसके पहले एक कदम पहले वाले पद का क्या नाम होगा और कौन सा पद कहलाएगा, तो वो हो जाएगा तीन की पावर के माइनस वन, क्योंकि ये के है। हर बार जैसे ये पहला पद, एक में हमने एक जोड़ा तो ये कौन सा दूसरा पद, इसी प्रकार से पद बढ़ रहा है। अगर हम अंतिम पद से बात करें कि ये अगर केवा पद है तो इसके पहले वाला कौन सा होगा, के में से कम होगा। अगर जैसे दस होता तो दस से कम कितना होता, नौ होता। उसी हिसाब से अगर ये के है तो के में से एक कम है, के माइनस वन है, और ये अंतिम पद कौन है, तीन की पावर के है, ठीक है। इसे समीकरण नंबर दो ना बना करके समीकरण दो इसे बना लेते हैं और लिखते क्या है कि समीकरण दो में, कहां पर, समीकरण दो में समीकरण एक से मान रखने पर, देखिए लिखते हैं कि समीकरण दो में, कहां पर? समीकरण दो में, कहां से? समीकरण एक से, समीकरण एक से क्या करने पर? मान रखने पर। चलिए वैल्यू रखते हैं। आप देख पा रहे हैं यहां से लेकर के यहां तक की जो वैल्यू है वो आपको कहां मिल रही है? समीकरण नंबर एक में। उसका मान कितना है? उसका मान है तीन की पावर के माइनस वन बाई टू, ठीक है। और बचा कौन? बचा है हमारे पास तीन की पावर के, ठीक है। देखिए इसे सरल करते हैं तो इसका बटा क्या कर लेते हैं? एक कर लेते हैं। दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा? दो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तीन की पावर के माइनस वन, तीन की पावर के माइनस वन प्लस दो इंटू तीन की पावर के बटा कितना हो जाएगा? दो, ठीक है। देखिए दो इंटू तीन की पावर के यहां भी है, और अगर इसे हम लोग लिखना चाहें तो इसे ऐसे भी लिख सकते हैं वन इंटू तीन की पावर के, तो ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे? जुड़ जाएंगे। तो ये क्या हो जाएगा? तीन इंटू तीन की पावर के माइनस वन बाई कितना हो जाएगा? दो, ठीक है। अब अगर आप ध्यान से देखें आधार बराबर है तो इनकी घातें भी तो आपस में जुड़ जाएंगी, तीन की पावर एक तो है, तो ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा तीन की पावर के plus one minus one by two. आप देख पा रहे हैं हमारे पास एल एच एस लेने के बाद आर एच एस लाना था, जो कि हम ला चुके हैं, तीन की पावर के plus one minus one by two, ठीक है। तो ये हमारा क्या आ गया? आर एच एस। हम देख पा रहे हैं कि एल एच एस बराबर क्या हो गया? आर एच एस हो गया। क्या हो गया? आर एच एस। क्या लिखेंगे? अंतिम लाइन लिखेंगे, अतः क्या? अतः पी एम आई से, अतः पी एम आई से क्या होता है? पी एम आई मतलब गणितीय आगमन सिद्धांत से, अतः गणितीय आगमन सिद्धांत से यह सिद्ध होता है। क्या होता है? यह सिद्ध होता है, सिद्ध होता है कि for all n is element of natural number के लिए, for all n is element of natural number के लिए दिया गया कथन, दिया गया कथन क्या है? सत्य है। दिया गया कथन क्या है? सत्य है। इस प्रकार से हमने सवाल संख्या एक को गणितीय आगमन के सिद्धांत द्वारा के और के प्लस वन से भी क्या कर दिया है? सिद्ध कर दिया है, ठीक है। देखिए प्रश्न संख्या दो, हमारे पास प्रश्न संख्या दो है एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का cube plus dot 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 n का क्यूब बराबर एन ब्रैकेट में n plus one by two का होल स्क्वायर। हमें क्या करना है? गणितीय आगमन सिद्धांत से, गणितीय आगमन सिद्धांत से फॉर ऑल सभी एन प्राकृतिक संख्याओं के लिए क्या करना है? सिद्ध करना है कि दिया गया कथन क्या है? सत्य है। देखिए क्या करेंगे, स्टेप नंबर एक, सबसे पहला स्टेप होता है कि हम दिए गए कथन को उसकी फॉर्मेट में लिखें। पी एन बराबर क्या, पी एन बराबर एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का cube plus dot dot dot, यह हो जाएगा हमारे पास एन क्यूब बराबर, यहाँ क्या हो जाएगा एन ब्रैकेट में n plus one by two का क्या होल स्क्वायर। ठीक है, ये हो गया हमारा। ठीक, अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग दिए गए कथन को n बराबर किसके लिए, एक के लिए सिद्ध करेंगे। n बराबर एक के लिए, देखिए n बराबर एक के लिए क्या हो जाएगा हमारे लिए, n बराबर एक के लिए बात हो जाएगी P1, क्या हो जाएगी P1 सच दैट एक का क्यूब बराबर एक ब्रैकेट में एक प्लस एक बटा दो का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर। यहां देखिए आगे बढ़ेंगे तो ये हो जाएगा एक का क्यूब बराबर एक और एक कितना हो जाएगा दो, और दो से दो कट जाएगा तो ये बचेगा एक का स्क्वायर, और एक का क्यूब मतलब एक और एक का स्क्वायर मतलब एक, तो मतलब एक बराबर एक हो गया हमारे पास। यहाँ एल एच एस बराबर क्या हो गया आर एच एस। यदि ऐसा होता है तो हम लोग लिखते हैं कि n बराबर एक के लिए, किसके लिए, n बराबर एक के लिए दिया गया कथन क्या है, दिया गया कथन क्या है, सत्य है। दिया गया कथन क्या है, सत्य है। ध्यान से देखिए, अगर n बराबर एक के लिए सत्य है तो हमें उन दो कंसेक्यूटिव नंबर क्रमागत संख्याओं k और k प्लस वन के लिए भी सिद्ध करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, मान लेते हैं माना क्या n बराबर k के लिए, n बराबर k के लिए, n बराबर k के लिए क्या हो जाएगा p k सच दैट वन का क्यूब प्लस टू का क्यूब प्लस थ्री का cube plus dot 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 क्या k का क्यूब बराबर k ब्रैकेट में k plus one by two का क्या होल स्क्वायर। ठीक है, ये तो हमारे लिए किसके लिए, k के लिए। अगर k के लिए ये बात क्या है सत्य, n के लिए सत्य है तो k के लिए भी हमारे लिए बात क्या होगी, सत्य होगी। तो हम लोग लिखेंगे कि n बराबर k के लिए, n बराबर k के लिए दिया गया कथन, दिया गया कथन क्या है, सत्य है। दिया गया कथन क्या है, सत्य है। ठीक है, n बराबर k के लिए दिया गया कथन क्या है, सत्य है। और इसे हम लोग क्या बनाएंगे, समीकरण नंबर एक। क्या करेंगे अब, समीकरण दो की बारी, किसकी बारी, दो की। क्या हम लोग सबसे पहले तो k के प्लस वन के लिए चेक करेंगे समीकरण को, लिखेंगे माना n बराबर k प्लस वन के लिए। चलिए n बराबर k प्लस वन के लिए क्या हो जाएगा, p k plus one such that एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का cube plus dot dot dot, यहाँ क्या हो जाएगा, k प्लस वन का क्यूब, ठीक है। और यह क्या हो जाएगा हमारे पास, बराबर, यहाँ क्या हो जाएगा k प्लस वन, अगले में क्या हो जाएगा k प्लस वन प्लस वन बटा कितना, दो का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर, ठीक है। आगे देखिए, अब हमें क्या करना है, इन दोनों पदों में से, इन दोनों पदों में से एक एल एच एस या आर एच एस लेना है और दूसरे पद को क्या करना है, प्रूव करना है। सबसे पहले इन दो, इस पद को और अच्छे से लिख लेते हैं एक लाइन में, एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का cube plus dot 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 plus ये के प्लस वनवा पद है, ये कौन सा पद है, के प्लस वनवा, ठीक है। इससे एक पद पहले की अगर हम बात करें तो ये के प्लस वन है, ये कितना है, के प्लस वन, तो निश्चित रूप से यहाँ क्या रहा होगा, के के क्यूब रहा होगा, और उसमें कितना जोड़ा होगा, के प्लस वन जोड़ा गया होगा, और वो हो गया होगा के प्लस वन का होल क्यूब, ठीक है। तो ये हमारा हो गया के क्यूब और ये हमारा हो गया के प्लस वन का होल क्यूब, बराबर यहाँ क्या हो जाएगा, के प्लस वन अगले ब्रैकेट में के प्लस टू और बाई टू का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, इसे हम लोग क्या करेंगे, इसमें से एल एच एस ले लेते हैं। L H S, L H S क्या है हमारे पास, एल एच एस है एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का cube plus dot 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 k का क्यूब प्लस के प्लस वन का होल क्यूब। इसे क्या बनाएंगे, समीकरण नंबर दो, ठीक है। और क्या लिखेंगे, लिखेंगे समीकरण दो में, समीकरण दो में समीकरण एक से मान रखने पर लिखेंगे कि समीकरण दो में, समीकरण दो में कहां से, समीकरण एक से, समीकरण एक से क्या करने पर, मान रखने पर। तो क्या हो जाएगा, आप देख पा रहे हैं यहां से लेकर के यहां तक का जो पद है वो पी के है, क्या है हमारे पास, पी के, और पी के का जो मान है वो क्या है, के ब्रैकेट में के प्लस वन बाई टू का क्या है, होल स्क्वायर। ये हो जाएगा के ब्रैकेट में के प्लस वन बाई टू का होल स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा, के प्लस वन का क्या, होल क्यूब, ठीक है। अब देख पा रहे हैं कि सबसे पहले तो इन दोनों का हम लोग क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे। चलिए पहले एलसीएम ले लेते हैं, बटा क्या हो जाएगा, एक। अगर एलसीएम की बात करें तो पहले तो स्क्वायर टूटेगा, जब हमारा स्क्वायर टूटेगा तो ये हो जाएगा के स्क्वायर ब्रैकेट में के प्लस वन का whole square by four plus ये हो जाएगा के प्लस वन का होल क्यूब बटा कितना, एक। ध्यान से देखिए, इस पद में और इस पद में, इन दोनों पदों में के प्लस वन हमारे पास क्या है, कॉमन है, और वो भी कितनी बार, दो बार। यहां स्क्वायर है और यहां क्यूब है, तो दो बार आसानी से कॉमन हो सकता है। तो हम क्या कर रहे हैं, के प्लस वन को कॉमन कर ले रहे हैं, और वो भी स्क्वायर में।
तो बचा क्या हमारे पास? हमारे पास बचा है k का स्क्वायर यहाँ बचा और बटे कितना बचा, चार बचा, प्लस यहाँ क्या बचा, k प्लस वन बचा। ठीक है, ये हमारे पास हो गया और ये हो जाएगा पूरे का बटा पूरा। ठीक है, देखिए ध्यान से, अब हम लोग इसका एलसीएम लेंगे तो बटा एक रहेगा ही, यहाँ कितना हो जाएगा k प्लस वन का होल स्क्वायर ब्रैकेट में ये हमारे पास क्या हो जाएगा k का स्क्वायर प्लस चार के प्लस कितना चार बटा कितना चार। ठीक है, आप देख पा रहे हैं ये k स्क्वायर प्लस चार के प्लस चार, ये हमारे पास क्या है, फॉर्मूला है। किसका फॉर्मूला है, k प्लस टू का होल स्क्वायर का, k प्लस टू के होल स्क्वायर का। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा k प्लस वन का होल स्क्वायर ब्रैकेट में ये हो जाएगा k प्लस टू का होल स्क्वायर और पूरे का बटा कितना, इसे दो का स्क्वायर लिख देते हैं ताकि क्या हो, आसानी हो सवाल को लिखने में। यहाँ चार है, चार का मतलब हम लोग उसे दो का स्क्वायर भी लिख सकते हैं। अब देखिए हमारे पास इसका भी स्क्वायर है, इसका भी स्क्वायर है और इसका भी स्क्वायर है, तो इसे हम लोग जब लिखेंगे तो इसको क्या लिख देंगे, k प्लस वन और k प्लस टू बाई कितना, टू का क्या, होल स्क्वायर। ठीक है, ये हमारे पास क्या आ गया है, ये देखिए हमारे पास राइट हैंड साइड आ गया। ठीक है, ये क्या हो गया, आर एच एस। ठीक है, आर एच एस। यदि ऐसा होता है तो अंतिम लाइन में हम लिखते हैं अतः पी एम आई से, क्या लिखते हैं, अतः पी एम आई से, अतः पी एम आई से क्या होता है, सिद्ध होता है कि for all n is element of natural number के लिए दिया गया कथन क्या है, सत्य है। ठीक है, इस प्रकार से प्रश्न संख्या दो क्या होती है, सॉल्व होती है। आई होप्स आपको समझ आया होगा। अगर आपको समझ आया तो आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए प्रश्न संख्या तीन, प्रश्न संख्या तीन हमारे पास है एक प्लस एक बटा एक प्लस दो प्लस एक बटा एक प्लस दो प्लस तीन डॉट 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 प्लस एक बटा एक प्लस दो प्लस तीन प्लस डॉट डॉट डॉट। देखिए हमारे पास प्रश्न संख्या तीन है, एक प्लस एक बटा एक प्लस दो प्लस एक बटा एक प्लस दो प्लस तीन प्लस डॉट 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 प्लस एक बटा एक प्लस दो प्लस तीन प्लस डॉट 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 बराबर two n upon n plus one. चलिए हमें क्या करना है, for all n is element of natural number के लिए यह क्या करना है, गणितीय आगमन सिद्धांत विधि द्वारा क्या करना है, सिद्ध करना है कि यह कथन क्या है, सत्य है। देखिए शुरुआत करते हैं, सबसे पहले दिए गए स्टेटमेंट को उसके फॉर्मेट में लिखते हैं, तो यह हो जाएगा हमारा P n such that one plus one upon one plus two Plus one upon one plus two plus three plus dot dot dot, यहां हो जाएगा one upon one plus two plus three plus dot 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 plus n बराबर two n upon n plus one. ठीक है, हम क्या करेंगे, n बराबर एक के लिए, किसके लिए, n बराबर एक के लिए, n बराबर एक के लिए। देखिए n बराबर एक के लिए क्या हो जाएगा, n बराबर एक की बात करें तो ये हो जाएगा हमारा P1 सच दैट एक, क्योंकि n बराबर एक की बात क्या हो रही है, एक पद होगा हमारा एल एच एस से, तो एल एच एस से हमने क्या ले लिया है, एक पद, और वो बराबर हो जाएगा किसके, दो गुणे एक बटा एक प्लस एक के। ठीक है, क्या कितना हो जाएगा, एक बराबर दो एक अन्नम दो बटा कितना दो, दो से दो कट जाएगा और आंसर हो जाएगा एक बराबर एक, जो कि क्या है, एल एच एस बराबर क्या है, आर एच एस। अगर एल एच एस बराबर क्या होता है, आर एच एस होता है। यदि एल एच एस बराबर क्या होता है, आर एच एस होता है, तो हमारा क्या हो जाएगा, अतः n बराबर एक के लिए, n बराबर एक के लिए क्या है, दिया गया कथन, दिया गया कथन क्या होता है, सिद्ध होता है। दिया गया कथन क्या है, सत्य है, लिख देते हैं, दिया गया कथन क्या है, सत्य है। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट स्टेप में देखिए, नेक्स्ट स्टेप में हम दिए गए कथन को n बराबर k के लिए प्रूव करते हैं। क्या, n बराबर k के लिए। ठीक है, देखिए यहां क्या हो जाएगा हमारे पास, माना n बराबर किसके लिए, k के लिए। अगर n बराबर k के लिए की बात करें, किसकी बात करें, n बराबर k के लिए की, तो यहां हो जाएगा हमारे पास पी के सच दैट एक बटा एक, पहले तो एक प्लस एक बटा एक प्लस दो प्लस एक बटा एक प्लस दो प्लस तीन plus dot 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 plus एक बटा एक प्लस दो प्लस तीन plus dot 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 plus n. ठीक है, बराबर यहां हो जाएगा, अच्छा एन नहीं, यहां क्या हो जाएगा के। ठीक है, के बराबर क्या हो जाएगा, टू के upon one plus K plus one, K plus one. ठीक है, ये हो जाएगा हमारा समीकरण नंबर दो। और लिखेंगे क्या कि n बराबर k के लिए, n बराबर k के लिए दिया गया कथन, दिया गया कथन क्या है, सत्य है। दिया गया कथन क्या है, सत्य है। n बराबर k के लिए दिया गया कथन क्या है, सत्य है। ठीक है, ये बात हो गई कि किसके लिए, k के लिए। हमारा अगला स्टेप है किसके लिए, n बराबर k प्लस वन की बात करें तो हम लोग मान लेते हैं, माना n बराबर k प्लस वन के लिए। ध्यान से देखिए कि n बराबर k प्लस वन के लिए वह बात कैसे सत्य होगी, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम n बराबर k प्लस वन के लिए अपना स्टेटमेंट लिखते हैं। हमारा स्टेटमेंट होगा p k plus one such that one plus one upon one plus two plus one upon one plus two plus three, ठीक है, प्लस डॉट डॉट डॉट, यहां हो जाएगा वन अपान क्या, यहां देखिए हमारे पास क्या है, one plus two plus one plus two plus three plus dot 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 plus कहां, के प्लस वन तक, कहां तक, के प्लस वन तक, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, के प्लस वन तक हो जाएगा और बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, बराबर हो जाएगा टू ब्रैकेट में के प्लस वन बटा के प्लस वन प्लस वन, ठीक है। ध्यान से यहां आपको क्या करना है, बेहद ध्यान देना है, नहीं तो आप गलती कर सकते हैं। ध्यान देखिए कैसे हम लोग क्या करेंगे, इसमें से एक पद ले लेते हैं एल एच एस या आर एच एस, और उससे क्या करते हैं, दूसरा वाला पद चला देते हैं। तो देखिए एल एच एस से शुरुआत करेंगे, कहां से शुरुआत करेंगे, एल एच एस से, एल एच एस से। एल एच एस हमारा क्या है, one plus one upon one plus two plus one upon one plus two plus three plus dot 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 plus, यहां ध्यान से देखिए के प्लस वन वाला पद है, ठीक है, इससे एक पद पहले लिखिए, कहां तक, के तक, तो ये हो जाएगा one upon one plus two plus three plus dot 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 plus k plus one upon one plus two plus three plus dot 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 कहां तक, के प्लस वन तक, ठीक है। ये के प्लस वन तक हो गया, ये कहां तक हो गया, के तक हो गया। इसे क्या बनाएंगे, इसे बनाएंगे समीकरण नंबर दो, और समीकरण दो में समीकरण एक का क्या करेंगे, प्रयोग करेंगे। सॉरी यहां समीकरण एक रहेगा, समीकरण एक का समीकरण दो में क्या करेंगे, प्रयोग करेंगे। देखिए क्या लिखते हैं, लिखते हैं कि समीकरण दो में, समीकरण दो में कहां से, समीकरण एक से, समीकरण एक से, समीकरण दो में समीकरण एक से क्या करने पर, मान रखने पर, मान रखने पर। अगर देखें आप तो हम लोग मान रखेंगे कहां तक, यहां देखिए ये वाला पद देख पा रहे हैं आप, के प्लस के तक, क्योंकि हमारे पास के तक ही वैल्यू है। कहां से, एक से लेकर के के तक की वैल्यू के लिए हम लोग यहां जो ब्रैकेट बना रहे हैं, हम इस ब्रैकेट के लिए जो वैल्यू रखेंगे वो हो जाएगी समीकरण एक से हमारी क्या, टू के अपान के प्लस वन। आगे देखिए ये क्या हो जाएगा, प्लस, यहां देख पा रहे हैं आप लोग, अगर हम लोग ये के प्लस वन पर हैं तो इससे पहले वाले पद की बात करें तो यहां भी के मिलेगा हमें, क्या मिलेगा, के मिलेगा। और प्रथम n पदों का योगफल जो होता है, क्या, प्रथम n पदों का योगफल जो होता है वो क्या होता है, n ब्रैकेट में n plus one by two, क्या होता है, n प्लस n ब्रैकेट में n plus one by two, ठीक है। ध्यान से देखिए इसे हम लोग क्या कर सकते हैं, एपी से भी प्रूव कर सकते हैं, one plus two plus three plus dot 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 कहां तक, के तक के लिए, ठीक है। अगर के तक के लिए की बात करें तो के तक के लिए जब प्रूव करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, यहां हो जाएगा क्या हमारे पास, ए का मान हमारे पास एक हो जाएगा और डी का मान भी हमारे पास एक हो जाएगा और पदों की संख्या एस एन बराबर के के बाई टू ब्रैकेट में क्या हो जाएगा, ए का मान एक प्लस के, ठीक है, तो ये हो जाएगा k plus one into k by two, ठीक है। तो हम लोग इसके पहले पद के लिए लिखते हैं, क्या हो जाएगा one upon one plus two plus three plus dot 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 plus k plus k plus one, ठीक है। ये अब देखिए ध्यान से, यहां से लेकर के यहां तक के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, यहां दिए गए सूत्र का प्रयोग करेंगे। प्रथम n प्राकृतिक संख्याओं का योगफल क्या होता है, टू के अपान के प्लस वन प्लस यहां हो जाएगा वन अपान, ये हो जाएगा हमारे पास क्या, के ब्रैकेट में k plus one by two plus कितना, के प्लस वन, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस दो का यहां तिर्यक गुणा करेंगे और इस दो को अंश में लेके जाएंगे। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू के अपान के प्लस वन प्लस यहां हो जाएगा टू अंश में चला जाएगा, जब हर में क्या बनेगा, एलसीएम बनेगा, तो यहां बचेगा क्या, के ब्रैकेट में के प्लस वन और प्लस टू ब्रैकेट में के प्लस वन, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, हम इन दोनों पदों में देखें तो के प्लस वन दोनों में कॉमन है। अच्छा एक मिनट और रुकते हैं, थोड़ा और सरल कर लेते हैं इसे। तो ये हो जाएगा टू टू के अपान के प्लस वन प्लस ये हो जाएगा टू अपान के प्लस वन, दोनों में कॉमन है। देखिए के प्लस वन यहां भी है, के प्लस वन यहां भी है, बचेगा क्या इस पद में, के बचेगा, और इस पद में क्या बचेगा, टू बचेगा, ठीक है। तो इन दोनों पदों में यदि हम देखें तो हमारे पास क्या कॉमन है, टू भी कॉमन है, के प्लस वन भी कॉमन है, दोनों बाहर कर लीजिए। तो ये हो जाएगा टू अपान के प्लस वन बाहर, बचा क्या, यहां बचेगा के प्लस, यहां क्या बचेगा, यहां तो पूरा के प्लस टू बचेगा, वन अपान के प्लस टू, ठीक है। ये अब देखिए, अब हम लोग फिर से क्या करेंगे, इसका एलसीएम लेंगे, फिर से हम लोग इसका क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे और इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। देखिए ये हमारे पास क्या हो जाएगा, टू अपान के प्लस वन, टू अपान क्या हो जाएगा, के प्लस वन, ठीक है। और क्या हो जाएगा, ये ब्रैकेट में यहां हो जाएगा तिर्यक गुणा, तो ये क्या हो जाएगा, के स्क्वायर प्लस यहां क्या हो जाएगा, टू के प्लस एक का एक में होगा तो कितना हो जाएगा, एक, और पूरे का बटा कितना हो जाएगा, के प्लस टू, ठीक है। ये रहा। देखिए अगर हम देख पा रहे हैं कि यहां क्या लिखा है, k square plus two k plus one, यह क्या है, सर्वसमिका है, सूत्र है किसका, के प्लस वन का होल स्क्वायर। आप देखिए अगर हम लोग के प्लस वन का होल स्क्वायर तोड़ें तो हमें क्या मिलेगा, के स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर प्लस दो गुणे पहला पद इंटू दूसरा पद, तो क्या बनेगा ये, के स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर मतलब एक प्लस कितना, टू के। तो हम इस वाली चीज को क्या लिख सकते हैं, के प्लस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारे लिए क्या हो जाएगा, ये हमारे पास ऊपर जो लिखा है वो हो जाएगा k plus one into k plus one का होल स्क्वायर बाई क्या, के प्लस टू। ठीक है, अब देखिए ध्यान से, के प्लस वन से एक के प्लस वन क्या हो जाएगा, कट जाएगा। क्या बचेगा हमारे पास, हमारे पास बचेगा टू ब्रैकेट में k plus one by k plus two. ठीक है, देखिए हमें जो सिद्ध करना था वो यही था, टू के प्लस वन अपान के प्लस वन प्लस वन का मतलब क्या, प्लस टू। ठीक है, मतलब हम लोग कहां पहुंच गए, आर एच एस पर पहुंच गए। ठीक है, क्या लिखेंगे हम लोग, अंतिम में लिखेंगे अतः, क्या, अतः पी एम आई गणितीय आगमन सिद्धांत से, गणितीय आगमन सिद्धांत से सभी प्राकृतिक संख्याओं for all n is element of natural number के लिए दिया गया कथन क्या है, सत्य है। ठीक है, अगर सवाल आपको समझ आई हो तो इसे स्क्रीनशॉट कर लीजिए। बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न की ओर। देखिए हमारा प्रश्न चार है, one into two into three plus two into three into four बरा plus plus dot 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 plus n bracket में n plus one into n plus two बराबर एन ब्रैकेट में n plus one n plus two n plus three upon four. ठीक है, हमें क्या करना है, for all n is element of natural number के लिए, for all n is element of किसके लिए, नेचुरल नंबर के लिए क्या करना है, गणितीय आगमन सिद्धांत का प्रयोग करके दिए गए कथन को क्या करना है, सिद्ध करना है। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, P n such that one plus two, sorry, one into two into three plus two into three into four plus dot dot dot, यहाँ क्या हो जाएगा, एन ब्रैकेट में n plus one into n plus two बराबर n bracket n plus one, अगले ब्रैकेट में एन प्लस टू और अगले ब्रैकेट में एन प्लस थ्री बाई कितना, फोर। ठीक है, ये रहा। आगे देखिए हम लोग शुरुआत करेंगे। सबसे पहले मानेंगे क्या, माना एन बराबर एक के लिए, एन बराबर एक के लिए, एन बराबर एक के लिए सत्य बोलते नहीं है। सबसे पहले एन बराबर एक के लिए कथन की सत्यता की क्या करते हैं, जांच करते हैं। तो एन बराबर एक के लिए, तो एन बराबर एक के लिए हमारे लिए क्या हो जाएगा, पहला पहला अवयव केवल, तो पहला अवयव कितना है, one into two into three बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, यहां रखेंगे एन बराबर एक, फिर एक प्लस एक, फिर एक प्लस दो, फिर एक प्लस तीन बटा कितना हो जाएगा, चार। ठीक है, देखिए यहां हो जाएगा दो तिहाई छह कन्नम छह बराबर एक गुणे दो गुणे तीन गुणे चार बटा कितना, चार। चार से चार क्या हो जाएगा, कैंसिल, तीन दूना छह कन्नम छह, क्या हो जाएगा, लिखेंगे एल एच एस बराबर क्या है हमारे पास, आर एच एस। यदि एल एच एस बराबर क्या होता है, R H S, L H S बराबर क्या होता है, आर एच एस होता है। तो यह बात क्या, एल एच एस बराबर क्या होता है, आर एच एस होता है। तो हम लिखते हैं कि एन बराबर एक के लिए, दिया गया कथन सत्य है। दिया गया कथन क्या है? सत्य है। आइए आगे बढ़ें और n बराबर k के लिए सत्यता की जांच करें। ध्यान से देखिए, n बराबर k के लिए, n बराबर k के लिए क्या हो जाएगा? Pk, क्या हो जाएगा? Pk such that 1 into two into three plus two three और 4 प्लस डॉट डॉट डॉट, यहाँ क्या हो जाएगा? देखिए k ब्रैकेट में k प्लस वन, अगले ब्रैकेट में k प्लस टू बराबर क्या हो जाएगा? K, k plus one, k plus two, k plus three by कितना? फोर। ठीक है, इसे हम लोग क्या बनाते हैं? समीकरण नंबर एक। ये हो गया हमारा कौन सा? समीकरण नंबर एक। अब हम क्या करेंगे? समीकरण नंबर एक को क्या बताएंगे? यह सत्य बात है। समीकरण एक में n बराबर k के लिए, n बराबर k के लिए क्या दिया गया कथन, दिया गया कथन क्या है? सत्य है। n बराबर k के लिए दिया गया कथन क्या है? सत्य है। अगर n बराबर k के लिए दिया गया कथन सत्य है तो इसी का प्रयोग करके हम लोग n बराबर क्या k प्लस वन के लिए भी सत्यता की जांच करते हैं। देखिए अब बारी है अंतिम स्टेप की। अंतिम स्टेप ध्यान से देखिए, क्या माना n बराबर k प्लस वन के लिए, तो k प्लस वन के लिए क्या हो जाएगा? P k such that one into two into three plus two into three into four plus dot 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 क्या हो जाएगा हमारे पास? k प्लस वन, फिर यहां प्लस वन में प्लस वन करेंगे तो क्या हो जाएगा? k प्लस वन प्लस वन, यहां क्या हो जाएगा? k प्लस वन प्लस टू, और बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास? यहां हो जाएगा k प्लस वन, k प्लस वन प्लस वन, फिर k प्लस वन प्लस टू और k प्लस वन प्लस थ्री, और पूरे का बटा कितना हो जाएगा? चार। ठीक है, अब देखिए ध्यान से, अब हम इसमें से एक ही पद लेंगे, एल एच एस लेते हैं और एल एच एस का प्रयोग करके आर एच एस लाते हैं। तो क्या लिखते हैं? एल एच एस से एल एच एस है एक इंटू दो इंटू तीन प्लस दो तीन चार प्लस डॉट डॉट डॉट। यहां देखिए, यहां सब प्लस प्लस एक एक पद आगे के लिखे हैं। यदि हम एक पद पीछे लिखें तो जो ये के प्लस वन बन गया है ये क्या रहा होगा? के, और जो के प्लस वन वन टू हो गया वो क्या रहा होगा? के प्लस वन, और ये वन और टू थ्री हुआ तो यहाँ क्या रहा होगा? K plus two plus k plus one, k plus कितना? टू और के प्लस थ्री। ठीक है, देखिए क्या बनाते हैं इसे, इसे बनाते हैं समीकरण नंबर कितना? दो, और लिखते हैं कि समीकरण नंबर दो में, समीकरण नंबर दो में, समीकरण किससे, एक से, मान रखने पर, मान रखने पर तो यहाँ क्या हो जाएगा, one into two into three. अच्छा मान रख देते हैं, देखिए हम यहाँ ब्रैकेट से क्लोज कर रहे हैं, यहां से लेकर के यहां तक की जो वैल्यू है वो हमें कहां मिलेगी, समीकरण नंबर एक में, देखिए के प्लस टू तक। तो इसका क्या मान हो जाएगा, के ब्रैकेट में k plus one, k plus two, k plus three by कितना, फोर। और यहां क्या बच रहा है, plus k plus one, k plus two और के प्लस तीन बटा कितना, एक कर लेते हैं। सबसे पहले जो कॉमन है उभयनिष्ठ चीजें हैं, उन उभयनिष्ठ चीजों को बाहर कर लेते हैं। वन से लेकर तीन तक, मतलब k plus one, k plus two, k plus तीन उभयनिष्ठ हो गया। क्या बचा, k by four plus one. इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा k plus one, k plus two, k plus three, k plus four by क्या हो जाएगा, फोर। ठीक है, जो कि हमारे पास यहाँ है। देखिए ये k प्लस वन है, ये k प्लस टू है, ये k प्लस थ्री है, ये k प्लस फोर है बाई फोर। तो ये हो गया k plus one, k plus two, k plus three, k plus four by four. ठीक है, आता है ये हमारे पास क्या आ गया है, आर एच एस। ठीक है, क्या लिखेंगे, अतः पी एम आई से, पी एम आई से सिद्ध होता है कि क्या होता है, पी एम आई से सिद्ध होता है कि for all n is element of natural number के लिए दिया गया कथन क्या है, सत्य है। ठीक है, देखिए आप क्या करें, क्वेश्चन को स्क्रीनशॉट कर लें ताकि आपको लिखने में आसानी हो। आई होप वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।